हाई गाइज वैलकम तो यूर चैनल बर्मार टूटोरियाल से यहाँ आएम विकास कुमा बर्मार टुड़ेए टोप वर्ल्ड पोपुलेशन उनाटेड नेशन पोपुलेशन फंड क्या है इंडिया और वर्ल्ड का सेक्स रेशियो क्या है ऐसी कौन कौन सी कंट्री है जिसका पोपुलेशन ज्यादा है ऐसे एस या और अधर कंट्री में पोपुलेशन कितना है पाकिस्तान इंडिया नेपाल सिल्हंगा के पोपुलेशन कितना है उनका सेक्स रेशियो कितना है इस तरह का जैनकारियां मैं इस वीडियो के माधियम से आप लोगों को देने वाला हूं इसको जरूर से जरूर देखे और लोगों को ज्यादा स्यादा सेयर करें और लाइक करें यह बहुत बड़ा इंफर्मेशन के रूप में आपके लिए लेकर आया हूं मैं जो काफी महत्पुन है उनाटेट नेशन पोपुलेशन फंड क्या है इसकी कौन कौन से रिपोर्ट जारी कियाती है वर्ड में मैं मेल ओफी मील का क्या कौन प्रैHoaki अन्ट्रिविशन है इस तरह का जानकारियाल हूं सभी में इस विडियो के माध्यदिधy देने वाला हूं इसे ज़रूर से देखें बहुत महत्पुन है काफी फाइदे मन ले सकते हैं इसका लाव उठा सकते हैं आए चलते हैं इस वीडियो के वारे में विश्टार से चर्चा करते हैं क्या है इस वीडियो में इसका बनाने का क्या मक्सद है तो देख सकते हैं UNFPA United National Population Fund. Formally the United Nation Funds of Population Activities is an organization. यह UN का organization है. Their work involves the improvement of reproductive health including creation of national strategies and protocols and births controlled by providing supplies and services. The organization has recently been known for its worldwide campaign against child marriage and female genital multilation. The UNFPA supports programs in more than 100 countries, 150 countries. The agency begins operation since 1969. यानि इसका मक्सद क्या है? Child marriage and female generation multilation का देखरेक करना जितने भी प्रोटोकॉल्स जारी किया गया है पॉपुलेशन के से संबद में उसको उसके प्रोटेशों में अनुन देशों में लाग करना इसका वर्किंग का व्लेंटरिटी प्लान इसके बाद अंडर गो शेफ प्रिग्रेंसी इंड चाल्ड बार्थ अबॉइड श्यूशली ट्रांस्मिटेशन इंक्रीश देखरेटी ओंड इंकरजिंग दा यूज ऑब बस कंट्रोल इसका यूज़ ए फ्यूमन राइट्स बेस्ट अप्रोच इन प्रोग्रामिंग तू अड्रेस थी ट्रांस फॉर्मेटिव गोल्स जीरो प्रिवेंटेवल मैटरनल देथ जीरो जेंडर बेस्ट भाइलेंस जीरो अनमेट नीट फॉर फैम्री प्लानिंग यह था इसका वर्किंग यानि यह का है रहे इस सभी महत्पुन कार हैं जो यूएन प्ये करती है यह लगभाद देशों में फैलिवी एसंस था यह य जब्वे से पंचारे परसेंट तक इस्टिमीट करके लगभाग 1.2 मिलियन तो जड़ मिलियन मिसिंग दा फिमिल बर्स अनुवल्ड वाइड इनका कहना है कि लगभाग 1.2 मिलियन से जड़ मिलियन तक लगभाग हर वर्स महिलाएं जो हैं वो खो जाती हैं मिस कर जाती हैं यह जेंडर विएस्ट सेक्स सेलेक्शन के द्वारा तू कंट्रिस ऑल्सो अकाउंट फोर लाजेस्ट नंबर ऑफ बर्स इच इयर इस तरह से कैंपेन करके मैलाओं को जागरू करने के लिए उनका रिपोर्ट त्यार करने के लिए यसे बहुत सारी कायरे करती हैं उसके वा जो है उनकी संख्या लगतार घट रही है है जो अल्रेडी बीन अब्जर्ब्ड इन सम कंट्रिस एंड एफेक्ट्स मॉस्टली यंग मैं फो दर लोवेल एकोनोमिकी स्टेट था एड़ दा सेम टाइंग देख सकते दोहर पच्पन में इंडिया का क्या स्थिति होने वाला ह गड़ जाएगी और दोहर पचास तक लगवर तेन परसेंट यह मैलाएं का हो जाएगी इसा रिपोर्ट में कहा गया है इसके बाद ही इसने कहा है कि दस साल के बाद यह संभव हो जाएगा कि गल्स लोगों इसकुल लंबे समय तक भीजा जाएक नहीं उनका लाफ इसक्या इसने कहा कि लगवग 3.3 मिलियन साल के बाद 2030 में तक लगव 84 मिलियन गल्स का साफर करेंगी वह हमफुल प्रॉब्लम से रिपोर्ट के नेक्स रिपोर्ट क्या है कि भारा सरकार ने लगवग एक कैस ट्रांसफर इनिसीटिव लाया एक पहल लाया था अपनी बेटी अपना धन इन इंडिया यह काफी महत्पुन था लड़कों के लिए इसमें एजुकेशन रिलेटिव इंट्रवेंशन्स इंक्लूड किया गया था और उनको डारेक्ट ली स्कुल में बोक्स उनिफो के द्वारा और भारत सरकार की इसके बाद कुछ आंकड़े आपको बार ग्राफ के द्वारा देख सकते हैं दिखाया गया हीमन पॉपुलेशन सींस एटीन हंड्रें बिलियंस किस तरह से एटीन बिलियंस के बाद लगतार यह बढ़ते जा रही है टू बिलियन फोर बिलिय में था शिक्स विलियन एटीनान में रहा और शेवन पॉइंट बिलियंट टूट ट्वी एट फोंट इंट्रेंट अश्या का इंडिया का उप्र यह एस चाना का यूक्व फॉइन तरी ब्राजिल का यह इस तरह से बहुत तारे नाजिरिया का है बैंग्लादेस का है मैक्स पॉपलेशन का यह जितने भी रेट सिंबल देख रहे हैं इसे सब अबादी वाले घने अबादी वाले छेत्रहिन का डेंसेटी बहुत काफी अधीक है इसके बाद यह आप देख साथ चित्र के माधियम से इसमें दिखलाया गया कि किस तरह से पॉपलेशन को लगतार कंट्र जो-धीक है यृट है उसमें किल्यर से बारे बतला है इसका डेटा क्या कहत accent है रेटेया में क्या है ब्रॉम में क्या है लिर में क्या है इस तरह से जो लन-दिया गया है Iskよう से बहुत सार है पाकिस्तान है इस तरह से योक्य है इससे सब टॉप फाइब कंट्रीस में आता है जहां पर सब्सक्राइब पोपुलेशन पाया जाता है इसके एक और डेटा आपके पास लेके आया गया है कि अफरीका वर्ल्ड में एसिया इरोप अफरीका लेटिन अमेरिका नौर्स अमेरिका और ऑसियाना में किस तरह से पोपुलेशन लगतार बड़ा है पोपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड एंड इट्स रिजन इन मिलियन मिलियन में दिखाया गया है इसकी बार देख्षते दावल्ड पोपुलेशन है एक्सपरियंस ग्रोथ फोलविंगा ग्रेट फैमीन इन थर्टेंट फिर्टेंट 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 में था इन्हेंटेंट इन्हेटेंट ऑन लाज इसकेल इस्या इस्या इस्याइश क्या सब्स्यादा संजन संक्या वाला महादीफ है इसमें लगव 4.5 बिलियन एविटेंट्स अकांटिंग फिर्ट पर्षेंट कंतरी चाहिना इंडिया इंडिया का सब्स्याइंटियेंट्स पॉप्लेट्स प्रफिलेशिन एंडिया और चायना इसके आदेख सकते हैं श्कालोज historical world population and history of the world estimates of the world population by the nature are the accepts of modernity possible only since the age of discovery यह देख सकते हैं early estimates of for the population of the world date the 17th century 17th century 18th century 19th century or tooth and 20th century इस लगतार यह किस्तर से बड़ा है इसके बारे में दिखला है है ancient and apostolic classical history estimates of the population of the world at that time agriculture emerged in around 10,000 BC have ranged between 1 million and 15 million even earlier genetic evidence suggests human may have gone through population यह किस तरह से रिजिन में एस्या में एरोप में लेटिन अमेरिका में नौर्स में और सियाना में किस तरह सुनका contribution है population का एक तरह का इध्यास बना हुआ है लगतार percentage जो है उनका distribution बढ़ता जा रहा है इसके बाद फिर next जो है बहुत ही महत्पुर्ण important news है इसमें दिखलाया गया कि वर्ल्ड की अबादी कितनी है लगबग लगबग अबाउट 8 billion पीपल लोग यहां पर रह रह रहे हैं वर्ल्स पॉप्लेशन इन डेमोग्राफिक दा वर्ल्स पॉप्लेशन इस टोटल नंब पहुत चुका है पहले 200 साल से पहले 1 billion था ही जाइन असका कई सब्रेशन का यह खतरनाक होता जा रहा है कि लगतार संसाधन का कमय होता जा रहा है पॉप्लेशन बढ़ता जा रहा है रोजगार बढ़ता जीवन नहीं मिल पा रहा है उनको nutrition वह पुट्स नहीं मिल रहा है स्रोच महिला जनसंख्या वाले सिर्ष देश जो है कुराकाओ लताविया मार्कीट उनका पॉपलेशन देख सकते हैं कितना महिलाओं का पॉपलेशन देख सकते हैं कि अधिक है और ऐसे बहुत सारे कंट्रे जहां पे कम है बेलारूस में भी जिसकते हैं एस्टोनिया में भी जिसकते हैं परसेंट है चीन और हंकों में भी 53 परसेंट है और गुवादे लूप में इस तरह यह सब जो कंट्री है इसमें महिलाओं का पॉपलेशन ज्यादा है मेल कि तिलना में देख सकते हैं कांट्री और पॉपलेशन उनका सेक्स रेसियो देख चाइना का लगवां थ्री पॉइ इस तरह से बंगलादेश का देख सकते हैं इस तरह से और भी बहुत सारी कंट्री है जैसे देख सकते हैं कनाड़ा का भी नेपाल का भी ऐस्टेलिया के लंका का भी भूटान का माहत्रावादी एक आट लाकी इसमें में फिमेल ज्यादा है और मेल ज्यादा है और फिमेल कम है इस तरह से देख सकते हैं इसमें देख सकते हैं कनाड़ा में लगवाग मेल कम है नो सटी है एक हजार फिमेल में से नो सो तीस मेल है एक हजार फिमेल में से सो थैंक्यू यह कैसा रहा प्लीज कमेंट कर जरू बता है तो थैंक्यू बेरी मच तेंक यू